Hello friends, welcome to our channel. आज मैं आपके लिए lines की कुछ worksheets लेकर आई हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे standing line की। तो मैंने यहाँ पे standing line के लिए कुछ पिक्चर्स ड्रॉ किए हैं। आप अपने हिसाब से कुछ भी यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं, बस लाइन थोड़ी लंबी होनी चाहिए। फिर हम बच्चे को इस लाइन पे ट्रेस करने के लिए बोलेंगे। बच्चा कुछ इस तरीके से ट्रेस करेगा। जब बच्चा इस तरीके से ट्रेस करना सीख जाए तो आप लाइन छोटी कर सकते हैं, बट शुरुआत में आप लाइन लंबी रखिए। Standing line के बाद बारी आती है sleeping lines की। तो हमने sleeping lines के लिए फर्स्ट बैट और बॉल ड्रॉ किया है। बैट और बॉल का कॉम्बिनेशन होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे बैट और बॉल ड्रॉ किया है। और बच्चे को बोलेंगे बैट को ट्रेस करते हुए बॉल के पास लेकर के जाओ। तो बच्चा इस तरीके से इसे ट्रेस करते हुए बॉल के पास जाएगा। उसे याद हो जाएगा कि sleeping lines इस डायरेक्शन में होता है या फिर इस तरीके से sleeping lines होता है। फिर हम यहाँ पे फिश बनाए हैं और बच्चे को बोल सकते हैं यहाँ पे पानी ड्रॉ करने के लिए। बच्चा कुछ इस तरीके से यहाँ पे पानी बनाएगा। नेक्स्ट मैंने लेडर बनाई है, इससे बच्चे की स्टैंडिंग और स्लीपिंग दोनों लाइन की प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि बच्चे को बार-बार प्रैक्टिस कराना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए आप बच्चे को इस तरीके से मिक्स करके दीजिए तो बच्चे की प्रैक्टिस होती रहेगी। ये sleeping lines, यहाँ पे मैंने पेंसिल बनाई है, इससे बच्चे की sleeping lines की प्रैक्टिस होगी। sleeping lines के बाद थर्ड आता है slanting line. Slanting line के लिए आप कुछ बच्चे को इस तरीके से पिक्चर बना करके दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे बॉल ड्रॉ किया है और एप्पल ड्रॉ किया है। बच्चे को बोलेंगे बॉल को बॉल से मिलाओ, तो बच्चा इस तरीके से इसे मिलाएगा।
आप बच्चे को इस तरीके से पिक्चर बना करके देंगे और उनको पिक्चर के थ्रू समझाएंगे तो बच्चे को आसानी से याद हो जाता है और उन्हें समझ में भी आ जाता है और उनको ये चीज़ याद हो जाएगा कि Slanting line इस तरीके से और इस तरीके से होता है। तो आप बच्चे को कोशिश कीजिए कि पिक्चर के थ्रू ही समझाएं। नेक्स्ट मैंने एरो बनाई है, इससे बच्चे की sleeping line और slanting line दोनों की प्रैक्टिस होगी। बच्चा इसे इस तरीके से ट्रेस करेगा। नेक्स्ट slanting line के बाद आता है कर्व। तो कर्व कई तरह के होते हैं, C curve, D curve, U curve और इस तरीके का नीचे की तरफ वाला कर्व। कर्व के लिए मैंने यहाँ पे पानी की लहरें बनाई हैं और साथ में बोट बनाई है। इससे बच्चे की स्टैंडिंग, स्लीपिंग और Slanting line की प्रैक्टिस होगी और यहाँ पे पानी की लहरें के द्वारा बच्चे का कर्व का प्रैक्टिस होगा। बच्चा इस तरीके से पानी बनाएगा तो उसकी कर्व की प्रैक्टिस होगी इस तरीके से। और ये sleeping line, ये standing line और ये slanting line. इस तरीके से आप बच्चे को अलग-अलग पिक्चर बना करके दीजिए तो बच्चे का इंटरेस्ट बना रहता है। अगली worksheet में मैंने क्लाउड बनाया है। क्लाउड से बच्चे की सभी तरीके के कर्व की प्रैक्टिस हो जाएगी। ये हो गया सी कर्व, ये you curve, ये भी you curve और ये हो गया डी कर्व, ये हो गई नीचे की तरफ वाला कर्व। और मैंने यहाँ पे रेन ड्रॉ किया है, इससे बच्चे की Slanting line की प्रैक्टिस हो जाएगी इस तरीके से। कर्व के लिए आप इस तरीके से अम्ब्रेला भी बना सकते हैं, इससे भी कर्व की प्रैक्टिस होती है इस तरीके से।
यहाँ पे बच्चे की standing line की प्रैक्टिस होगी। फिर ये कर्व, आप दिया भी बना सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे बैलून, बैलून का जो धागा होता है मैंने उसको इस तरीके से कर्व की तरह बनाया है, तो इससे बच्चे की कर्व की प्रैक्टिस होगी। फिफ्थ और लास्ट worksheet में मैंने कुछ इस तरीके के पिक्चर बनाए हैं जिससे बच्चे की सभी लाइन यानी कि स्टैंडिंग, स्लीपिंग, स्लैंटिंग और कर्व की प्रैक्टिस होगी। कोशिश कीजिए कि आप बच्चे को उस तरीके का पिक्चर बना करके दें जो बच्चे को पसंद हो। इससे क्या होता है कि बच्चे का इंटरेस्ट बना रहता है और बच्चा इसे करने में बोर फील नहीं करता है और बच्चा इसे इंटरेस्ट लेकर करता है। ये slanting line, ये हो गया कर्व, ये slanting line, इस तरीके से। नेक्स्ट मैंने सन बनाया है, इसमें सभी lines आती हैं। ये standing line, sleeping line, slanting line और ये कर्व। तो इससे भी बच्चे की सभी लाइन की प्रैक्टिस हो जाती है और बच्चे को प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए आप बच्चे को इस तरीके का पिक्चर बना करके ज़रूर दीजिए और उनको बार-बार प्रैक्टिस करवाइए। ये सन, ये हो गया किरणें, इस तरीके से। आप ये सभी worksheet को ट्रांसपेरेंट डॉक्यूमेंट फाइल में रख दीजिए और इसको बार-बार यूज करते रहिए। इससे आपको बार-बार मेहनत नहीं करना पड़ेगा। आप इसे एक बार मेहनत करके बना लीजिए और ट्रांसपेरेंट फाइल में रख लीजिए, तो आपको बार-बार मेहनत नहीं करना पड़ेगा और उस पर बच्चे स्केच पेन या मार्कर दोनों से ट्रेस कर सकते हैं और वो कोई भी कपड़ा से आसानी से रब हो जाता है। मैंने यहाँ पर आज आपके साथ पांच worksheet share kiya hai।
फर्स्ट ये, सेकंड ये, थर्ड ये और ये फोर्थ और ये लास्ट फिफ्थ। आप इन सब आइडियाज़ के थ्रू बच्चे को सभी लाइन की प्रैक्टिस आसानी से करवा सकते हैं। आज की video में बस इतना ही। अगर मेरी video आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहेगा तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching.